जब सरकार को ये मालूम था कि ऑनलाइन करवा कर ही मजदूरों को गांव भेजना है, तो एक महीना पहले क्यों नहीं किया? सरकार तो जनवरी में जानती थी कोरोना क्या चीज़ है। जब उन्होंने विदेश की यात्रा करते थे तो उनको नहीं मालूम था, तो हम लोगों को इसके पहले अवगत कराना चाहिए। हम लोग अपने बाल बच्चों के बीच में चले जाते, आज हम लोग कहाँ जाएं? हम लोगों को भूखे मरना पड़ रहा है और तरह तरह का झेल झेलना पड़ता है। यहाँ पर जब चेक करके ट्रेन में बैठाएंगे तो कहीं गाड़ी रुकना नहीं है, फिर भी गांव में जाओ तो 21 दिन 14 दिन बाहर रहो, तो जब ट्रेन रुकी नहीं, यहाँ चेकअप होके बैठाया, कोरोना किसी को हुआ नहीं, फिर ट्रेन में कैसे कोरोना हो गया? ये तो सरकार को समझदारी है ना। हम लोगों के गरीबों के लिए क्या है? कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं मिल रहा है। मिल रहा है तो कुछ भी फायदा है अमीरों को है। आज तमाम मजदूर जो रूम लेकर रह रहे थे या अपने हाथ से खाना बनाते थे या होटलों पर सब बंद कर दिया गया, वो मजदूर कहाँ जाए बेचारे, भूखे मर रहे हैं ना। सरकार को इस पर नहीं कदम उठाना चाहिए या पुलिस वालों को? क्या कोई पुलिस आया कभी? खाली बस डंडा देने के अलावा कभी पूछा कि तुम लोग क्या एक टाइम खाना खाए कि नहीं खाए? इसका जिम्मेदारी कौन है? ये तो हम लोग के सेठ की जो है मेहरबानी है कि हम लोग का किसी तरह नमक रोटी जो कुछ है वो उपलब्ध कराते हैं। नहीं हम लोग आज अपने बच्चों का मुंह देखने के लिए नहीं घर पहुंचते। हम लोगों के ऊपर इतना बोझ डाल दिया है कि ये भारत अपना 100 साल पीछे हो गया है, 100 साल पीछे हो गया। जो अपने बहन बिटिया की शादी ठाने था, क्या वो कर पाएगा? नामुमकिन है, 4-6 साल वो नहीं कर पाएगा। जो कुछ उसके पास 10-20 हज़ार रुपया था वो तो इस Lockdown बैठक कोरोना लेकर गया। आज मजदूर दरा आदमी है हम, पैसा नहीं मिल रहा है, गांव पे गेहूं पानी भीग रहा है, सड़ रहा है, पैसे के बिना कौन भाई दाएगा? हम लोग मजदूर दरा आदमी तो वैसे मर गए। हम लोगों के पास जो 10-20 हज़ार था वो खाने में चला गया। हम लोग आगे काम कैसे करेंगे? ये सब झूठा ढकोसला है। हम लोगों को गुमराह किया जा रहा है कि फार्म भरो और चुपके चुपके से ट्रेन चलाया जा रहा है। ये सब ट्रेन चुपके से क्यों चलाया जा रहा है? इसलिए चलाया जा रहा है कि बड़े आदमियों को पहले निकाला जाए। क्या उनके प्राण हैं? हम गरीबों के नहीं हैं, सबके हैं, सबको एक हित में रखना चाहिए। ये तो भाई गलत है, बिल्कुल गलत नीति है। हम लोग इस पे मजदूर दरा आदमी नहीं सहमत हैं, बाकी सरकार की मर्जी जाने। तो 4 महीने 5 महीने Lockdown कोई निश्चित नहीं है, 15-15 दिन ऐसे बढ़ा रहा है। एक सरकार जो है एक बैग नहीं बढ़ा रहा है कि पब्लिक गुमराह रहे, 15-15 दिन 20-20 दिन बढ़ा रहा है, तो हम लोग यहाँ क्या खाएंगे? अगर आज सेठ भी जवाब दे दे तो हम लोग कहाँ चले जाएंगे?
क्यों जा रहे हो?
हम लोग अपने परिवार के बीच में तो रहेंगे।
हाँ।
परिवार के बीच में रहेंगे, जो सूखा रूखा है घर में नमक रोटी वो खाकर किसी तरह गुजारा करेंगे।
हाँ।
अपने परिवार के बीच में रहेंगे। मेरा दुख हो जानेगा, हम अपने परिवार का दुख जानेंगे। यहाँ क्या खाएंगे हम लोग? रूम वाले किराया मांग रहे हैं, कहाँ चले जाएंगे? रूम खाली करवा रहे हैं।
आप क्या काम करते हो?
पीयूपी का
कितने सालों से करते हो आप?
हम 2 साल से काम कर रहे हैं,
तो उसके पहले क्या करते थे?
पढ़ाई कर रहे थे और
क्या क्या पढ़ाई कर रहे थे?
मैं BA हूँ।
हाँ। अच्छा, BA हो आप। तो फिर
2 साल से पीयूपी में आए गए, बेरोजगारी के कारण हम नहीं आगे बढ़ सके। और तो अगर 4 पैसा ज़्यादा कमाएंगे परदेश जाकर तो हमारे बच्चे आगे बढ़ेंगे। मैं गरीब परिवार में पला था, मेरे पास आगे पढ़ने के लिए आर्थिक स्थिति कमज़ोर हो गई। मेरे पिताजी और माँ जी बचपन में थोड़े एक्सपायर कर गए, मेरे चाचा सहारा थे, जहाँ तक उनका बलपूर्वक लड़ा, पढ़ाए लिखाए, शादी विवाह किया। उसके बाद हम एक प्राइवेट स्कूल में BA करने के बाद पढ़ाने लगे। मुझे 3000 रुपया मिलता था। शादीशुदा हुआ, बच्चे हुए, 3000 से मेरा गुजारा नहीं हुआ। तो भाई परिवार में कला बढ़ने लगी। तो हमारे गांव के लोग काम करते थे तो मैं उन्हीं के साथ निकल लिया। मैं जब यहाँ आया तो थोड़ा कमाने लगा तो आर्थिक स्थिति सुधरने लगी। लेकिन आर्थिक स्थिति अब इस तरह सुधरी कि 20 साल पीछे हो गए। आज 2 महीना हो गया काम करते हुए, काम बंद है, Lockdown है। अगर हम 12,000 रुपया बचाते तो 24,000 बचता, मेरे घर का कुछ काम होता। मैं यहाँ भूखा भी मर रहा हूँ, कौन पूछने आता है? सरकार क्या देती है हम लोगों को? कुछ नहीं। ये तो हम लोगों के सेठ के हैं कि कुछ जो है वो आज तक बेचारे उपलब्ध करा रहे हैं। कोई कागज कल फार्म भरने के लिए भर के हाथ से ले गया वड़ाला स्टेशन पर, वहाँ पुलिस चौकी, वो ऐसा पुलिस वाले डांट रहे हैं, हट हट।
कौन आप गए थे
हाँ, मैं गया था जानपत, हम लोग जानवर हैं।
यहाँ पर?
कल मैं 14 आदमी का फार्म लेकर गया, भर के अपने हाथ से फोटो लगा के। इस संगम नगर 10 रुपये फार्म मिला ब्लैक, जो 2 रुपये का फार्म है ब्लैक में 10 रुपये लेकर गया। जब भर के ले गया तो गया डरते डरते, लेकिन वहाँ पहुँचा तो मैंने पूछा सर फार्म जमा करना है, ऐसे ऐसे बात है। उसने ना बोलने के पहले डांट कर भगा दिया, कहा हटो यहाँ नहीं जमा होगा और मेडिकल लाओ, ये लाओ। अब मेडिकल लाने के बाद कोई डॉक्टर के यहाँ जाओ तो पैसा चाहिए ना, फार्म लेना तो छोड़ो, खड़ा नहीं होने दिया।
हाँ।
अब की तो डंडा सा है, लाठी सा है, हम लोग मिलजुल कर रहते हैं, हिंदू मुसलमान से क्या मतलब है।
हाँ।
2 बार ये बीजेपी की Government बनी, लेकिन 2 बार अचानक गरीबों के ऊपर वार किया गया, बिना बताए, बिना कोई नियम फॉलो किए। अचानक एक नोटबंदी, किसी को भी नहीं बताया गया। अमीर आदमी बिल्कुल लाइन नहीं लगाते थे, पहुंचते थे उनको पैसा मिल जाता था। गरीब आदमी को लाइन 4 बजे ही लगाना पड़ता था। अब की बार ही किसी को नहीं बताया गया कि हम इतना दिन Lockdown करेंगे। खाली हम लोग को 22 तारीख को काम करके 21 को आए और 22 तारीख एक दिन खाली ये पूरा Mumbai बंद करने के लिए, यूँ मान लीजिए पूरा देश बंद करने के लिए बताया गया। 23 तारीख से ही Lockdown कर दिया गया। अब हम लोग ऐसी स्थिति में कहाँ जाएं? अगर कमाई नहीं हुई है तो अपने घर जाएंगे। सेठ कब तक हम लोगों के बाद मेहरबानी करेगा, कब तक वो भी बेचारा पूरा करेगा? कहाँ सहारा मिल रहा है? कोई बताए कितना रुपया तमाम सरकार को मिला, अक्षय कुमार वगैरह दिए कि गरीबों में बांटो, लेकिन कोई गरीब से पूछा जाए कितना मिला, कुछ मिला? कोई भी पुलिस वाला आज तक किसी से खाली डंडा के अलावा, मारने के अलावा पूछने नहीं आया है कि आप कुछ खाए हैं कि नहीं खाए हैं।
किया हो?
कोई सरकार के तरफ नहीं आया है, कोई पूछने तक नहीं आया, टेस्टिंग नहीं, कोई भी नहीं हम लोगों के लिए आया, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कोई ऐसा नहीं है, कभी नहीं आया है।
आपका टेम्परेचर लिया, आपका शरीर का जांच किया या कुछ? हाँ, तो।
1.5 महीने का दिन हुआ लेकिन कोई नहीं आया है, कोई पूछने नहीं आया।